क्या इनका भी दिल टूटा था? John Abraham सर को हम पठान, अटैक, बाटला हाउस और धूम जैसी मूवीज के लिए जानते हैं। इनका बिपाशा बासु से 2011 में breakup हुआ और नॉर्मली हर कोई सात साल के रिश्ते के बाद खत्म हो जाता है, पर ये नहीं टूटे। बता तो कैसे। पहला, सेलिब्रिटी। मूवीज के लिए 10 से 12 करोड़ रुपए एक चार्ज करते हैं और यामाहा, गार्नियर जैसे बड़े बड़े ब्रांड्स के वो इन्होंने ब्रांड इंडोर्स कर लिया, जिसके 6 से 9 करोड़ रुपए चार्ज करते हैं। दूसरा, प्रोड्यूसर। इनका खुद का प्रोडक्शन कंपनी है जिन्होंने विक्की डोनर और मद्रास कैफे जैसी मूवीज बनाई है। तीसरा, हेल्थ। पचास साल की उम्र में पठान मूवी में आपने इनकी हेल्थ तो देख ही ली होगी। चौथा, हॉबीज। इनकी एक ही नंबर वन हॉबी है, बाइक राइडिंग। आज इनके पास यामाहा वी मैक्स, सुजुकी हायाबुसा जैसा कई यूनिक बाइक्स की कलेक्शन है जिनकी टोटल कीमत 16 करोड़ रुपए है। पांचवा, इन्वेस्टमेंट। इंडिया में तो हर कोई इन्वेस्ट कर लेता है, पर इन्होंने बेलेयर, लॉस एंजलिस तक में प्रॉपर्टी ले रखी है जिसकी 100 करोड़ की वैल्यू है। आज उनकी 250 करोड़ की नेटवर्थ है, पर तब भी आप कहोगे पैसे से दिल का दर्द थोड़ी ठीक होता है। वो जिम में प्रिया रुंछाल से मिले थे कुछ साल पहले, जिनसे उन्होंने शादी कर ली, जिसको अब।